कर्मनगरी प्रयागराच में इन दिनो माग मेला चल रहा है और देश के कुने कुने से साधू संतो श्रधालू या पहुंचे हैं। एक साधू है जो आकर्शन का केंद्र बने हुए हैं। लोग उन्हें कांटे वाले बाबा नाम से पुकारते हैं। आपको एक रेपोर्ट दिखाते हैं। लोग उनके पास आकर उनका अशिर्वाद लेते हैं। कांटा चुबने मातर से पीड़ा की अनगूती होने लगती है। लेकिन बाबा तो कांटों की सेजबर लेटे हुए हैं। यही बाद उन्हें सबसे अलग बनाती है। लोग का मानना है कि इस तरह की कठिन साधना करने वाले बाबा माग मेले में कम ही देखने को मिलते हैं। बाबा की ये साधना कई दशकों से चल रही है। अयोध्या में भव्वे राम मंदिर बनने की जिस तरह हर राम भक की लालसा थी। उसी तरह बाबा रमेश निशाद ने भी कठिन प्रण लिया हुआ है। अयोध्या में राम लला लोट आए हैं जिसे साधू संतों में भी परम संतोष की भावना है। बाबा रमेश निशाद के मन में विश्वास है कि अयोध्या की तरह काशी और मतुरा में भी सनातन की चीत होगी। जहिए कि मेरे गुरु को ज्यान दिया। बेटा तो आजन लगाओगे तो कए कमीण होगा। अखमान का घंगाम आएकर 7 करोगे तो कोई तकलिफ नहीं होगा। गुरुनीं क्यान धिया हमको। मेले में पहुंचे श्रधालुगन भी बाबा के तपस्या को देखकर अच्रज में पढ़ जाते हैं बाबा को देखते ही उनके कदम ठिठक जाते हैं इनकी साधना बहुत ही प्रवशनी है और बहुत त्यागी तपश्वी हैं हमारी सनातन धर्म के लिए ऐसे ऐसे त्यागी पूर्श हुए हैं कि जो स्वाडिंग काल तक चलता रहेगा और हमारा यू राम में है और भबत करपाइन पर है ऐसे हम लोग का ये करतब है कि हम लोग सभी त्यागी बने तपश्वी बने और अपने सनातन को मजबूत बनाएं बाबा रमेश निशाद का कहना है कि उन पर ईश्वर की विशेश क्रिपा है और इसी वज़े से उन्हें काटों से कोई नुक्सान ही नहीं होता वो तो बस इश्वर की भक्ती में ली है प्रयाग राज से न्यूज 18 के लिए सरवेश दुबे की रिपोर्ट योपे विधान सभा में आम सहमती से लेफ्ट और एस्केलेटर विदेहक पास हो गया है और इसके तहत मिस्तक्त नियम बनाए गए हैं जो लोगों की सुरक्षा के लिए बेहद ही कारगर साबिक होंगे एक रिपोर्ट आप चुने खाओ आई दिन लिफ्ट हाद्सो के मामले सामने आते रहते हैं हाद्सो कुले कर गहरी चिंता जताई जाती थी इसे के साथ ठोस कानूर की जरूरत पढ़ने लगी थी योपी सरकार हाद्सो के रोख थाम के लिए काफी समय से प्रयासरत थी योगी सरकार ने लिफ्ट में लोगों की सुरक्षा और रखरखाव के लिए कानूर बनाने के निर्देश दिये थे और अब जाकर उत्तर प्रदेश की विधान सभा ने लिफ्ट एंड एसकेलेटर बिल को पास कर दिया है इसकी तहक कई सक्तनियम बनाए गए हैं शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के उडज़ा मंतरी अर्विंद कुमार शेर्मा ने सदन में लिफ्ट विधेग पेश किया इस विधेग को पूरे सदनने सर्व समिति से पास कर दिया गया इस एक्ट के मुताबिक घरेलू लिफ्ट को छोड़ कर बाकी सब ही जगों पर लिफ्ट ऑपरेटर रखना अनेवारे होगा अब से उत्तरप्रदेश में किसी भी बहुमंजला बिल्डिंग में लिफ्ट या एसकेलेटर लगाने के लिए इजासत लेनी होगी और विद्दुत सुरक्षा निर्देशाले में रेजिस्ट्रेशन करवाना होगा नए नियमों के मताबिक थर्ड पार्टी इंशॉरंस करवाना ओर्टो रेस्क्यू डिवाइस लगाना जरूरी होगा जो यहां बात हुई कि कितने एक्सिडेंट हुए कितने लोग मरे पहली बात तो यह कि कितने मरे सो मरे या एक मरे दोनों ही उतना ही महत्तपूर्ण है जिवन जो है उतना ही वैलुएबूल होता है तो इसमें न पढ़ा जा दूसरी बात कि चुकी ये अधिमियम हमारे पास नहीं है इसलिए हमें सच बताओं तो हमने अपने विभाद से पूछा कि वरतमान में कितनी लिफ्ट अपने राज में चल रही होगी कोई आंकरा नहीं ह पूली स्टेशन हमें जा करके इकठा करना पड़ेगा तो इसी लिए आवस्टेशन के मानने अधिमियम कि कम से कम जहां लिफ्ट लगती है वहां उस व्यक्ति को एक निश्चित अधिकारी को बता देना आवस्टेशन उसका आवस्टेशन माना जाएगा नोईडा गाज़बाद जैसे बड़े शहरों की बव मजला इमार्तु में आई दिन लिफ्ट में हो रहे हाद सु कुले कर हर तरफ से चिंता चताई चारे थी नियम के मताबिक अब जो लिफ्ट लगेगी उसमें और्ट्यो रेस्क्यू डिवाइस लगा होगा अगर बिचली या तकनीकी खराबी होनी की वज़े से लिफ्ट रुख जाती है तो नस्दी की फ्लोर पर अपने आप आकर दर्वासा खुल जाएगा जो सेक्षन बारह साथ है उसकी निचली दो लाइने अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें बीमा का पूरी रुख से उलेक किया गया है और तीसरी और अंतिम बात मानने है देख जी ये है कि इसमें बहुत सारी बाते ऐसी है और बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जैसे आपने कहा कि बोबंजला बिल्डिंग है बिल्डर ने बनाया लोगों को बेज दिया बिल्डर अपना भाग गया तो किसी ने किसी की जारी सुनिश्वित करने के लिए आपने सायद पढ़ा नहीं लेकिन हमने अले ये कहा हुआ है कि जो और बारिकिया है जो और डिटेलिंग जिसको करते हैं वो हमारे नियमों में आएगए उत्तरप्रदेश में लिफ्ट एक्ट लागू होने के बाद सबसे बड़ा फायदा गौतम बुधनगर और गाजयबाद जिले के लोगों को मिलेगा गाजयबाद के साथ नुएडा और ग्रेटर नुएडा की सेगडो हाउजिंग सोसाइटी में हजारों की संख्या में लिफ्ट लगी हुई है जिसके रखरखाओं को लेकर कोई नियम नहीं है बीते पांच परवरी को कैबिनिट की बैठिक में लिफ्ट में हो रहे हाथसों को रोखने के लिए कानून बनाने का फैसला हुआ था कानून का मकसद बहुँ अंजला इमारतु में लिफ्ट में हो रही दुरखटनाओं को रोखने और जवाब देही तैय करना है Bureau Report, News 18